नमाशकार मैं हूँ वसीम अकरम और आप इस वक देखने हैं मेरे साथ CIB इंडिया निउज ले जाया गया जहां आज दो दिन बाद उप्चार के दोरान उनकी मौत हो गई वहीं जब रिता के भाई से बात की गई तो उन्हों बताया कि आरोपी बाइक सवार को जब आस पास के लोगों दोरा पकड़ कर पुलिस को सौप दिया गया फिर भी आरोपी स्थाने से गायव कैसे हो गया जिसको लेकर तरह तरह की चर्चार चल रही है तो वहां से गाय कोई अंदर आगी ती जह जो डूटी लगी ती जवार पार्क में तो वहां से यह गाय माल करके वापस लोट रहे थे कोई तेज बाइक में लापरवाई से चलाता हुआ आया और उसमें उनको टक्कर माल दी और टक्कर माल के बख्या तो क्या बाइकवार पकड़ा गया है बाइकवाला फर भखक करके जो भी असनल पर गाड जो थे उनकी साथी और कुछ ही जहाए यह इधर जभार-पार्क-वाले इन लोगों ने यह इसे पकड़ लिया अपकड़ करके थाने नि थाने में में बतात रहा हुँ कि थाने में यह तो जो है अपना जमा कर आए वहाँ, सो नमर वाले वहाँ उस पे दियाए, मेडिकल में, और मेडिकल में दे करके इनों ने जो है, बो जो है, मुगदमा कायम करने के लिए हम बाद में आए, जो रही गंटे बाद सुचना मिली हमें, तब हम आए, और घर वाले आकर के, ज में बड़ा भाई है, कटना यह हूई थी, इनकी पार्क के सामने पार्क पर गेटर पर डूटी चल लए थी, ओगे उस सड़क पार्क करने में एक्सिदेंट हो गया, किस पार्पे थी? नगवी पार्क, राजगी उद्ध्यां जवार पार्क, अजा उसके बाद ये फिर क्या हुआ, तो बीजे में डिकल लेगे में डिकल इसे वर्टी कर दिया, उसके बाद में लेपट वालों ने उस जिसकी मोटरसाइकिल थी, जिससे एक्सिदेंट हुआ, उसे मोटरसाइकल बठा लिके थाने लेके, हमारे सामने ठाली बठा दिया, और मोटरसाइकल उन भरकम अमर का लगा था, इस्टूटेंट लाइक नहीं था, करीब होता 35 साल हुआ, तो थाने पर बतारते हैं लोग के तेजगती से आ रहे थे, ठीक